सब्सक्राइब करें cooking guru Sudha चैनल को, दबाएं बेल आइकन नई रेसिपी को देखने के लिए।
नमस्कार, welcome to cooking guru Sudha. मैं आपकी Sudha Rani Gupta आज आपको बनाना सिखाएंगे Laiya Ke Laddu. ये गजानन को भी बहुत पसंद है और सभी को पसंद आते हैं। तो आइए देख लेते हैं इसकी तैयारी। अगर आज की video आपको पसंद आती है तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलें। आइए देखते हैं। दो सौ ग्राम Laiya, सौ ग्राम गुड़, एक चम्मच देसी घी, साफ पानी। आइए सबसे पहले हम गुड़ की चाशनी तैयार कर लेते हैं। आइए पहले गुड़ को बारीक टुकड़ों में तोड़ लेते हैं, उसके बाद इसकी हम चाशनी तैयार करेंगे। ये देखिए, गुड़ को छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़ लिया है। कढ़ाई में डाल देते हैं इसको। देखिए, इतने गुड़ में हम आधी कटोरी से कम पानी डाल देते हैं। अब आइए गैस जला के इसकी चाशनी तैयार करते हैं। देखिए, गैस जला के और हम कढ़ाई चढ़ा दिया है इसमें चाशनी तैयार होने के लिए। आप देख सकते हैं कि पहले हमने गुड़ को अच्छे से तोड़ लिया था और पानी में गुड़ को थोड़ा देर के लिए भिगो दिया था। इससे समय की बचत हो गई और गैस की भी बचत हुई है। इसको हम लगातार चलाते रहेंगे जब तक इसकी अच्छी सी चाशनी न तैयार हो जाए। ये देखिए, चाशनी लगभग मेरी तैयार हो गई है और इसको बनाने में हमें कम से कम सात मिनट लग गए हैं। और हम चेक करके दिखाते हैं कि कैसी चाशनी होनी चाहिए। देखिए, हमने लिया और एक कटोरे में हमने थोड़ा सा पानी लिया हुआ है, उसमें हम डाल देते हैं। हाथ से देखिए इस तरह हम समेटेंगे चाशनी को। जब चाशनी बिल्कुल लड्डू जैसा बन जाए, देखिए उठ जाए हाथ से, देखिए उठा के आ रही है, समझ जाइए। ये देखिए चाशनी तैयार हो गई है।
दो मिनट और इसको चला लेते हैं और गैस बंद कर देंगे। ये देखिए दो मिनट हो गए हैं और चाशनी बिल्कुल परफेक्ट बन गई है। ये देखिए उतार आ रहा है बिल्कुल, छू के भी दिखा देते हैं एक बार। ये देखिए, ये देखिए लड्डू बन गया। गैस हम बंद कर देते हैं और Laiya में ये चाशनी हम डाल देते हैं। अब Laiya में ये सारी चाशनी डाल देते हैं, इसको अच्छे से मिला लेंगे। गरम रहती है इसलिए चम्मच वगैरह से ही मिलाएं। अच्छे से मिलाने के बाद इसका हम लड्डू बनाएंगे जब थोड़ा सा ठंडा हो जाएगा, बहुत गरम गरम नहीं बनाएंगे। ये देखिए सभी तरफ से अच्छे से चाशनी लग गई Laiya में। ये सब तरफ से घुमा घुमा के हमने लगा दिया। ये देखिए, और थोड़ा सा ठंडा भी हो गया है। देखिए हाथ में घी लगा लेते हैं इस तरह, थोड़ा थोड़ा उठा के इस तरह, और हल्के हाथ से बिल्कुल इसको दबाना है हमको, ज़्यादा नहीं। देखिए इस तरह तेज दबाएंगे तो Laiya हाथ में चिपक जाती है। पहले धीरे धीरे दबाएं, उसके बाद थोड़ा सा टाइट कर दें। ये देखिए, फिर हाथ में थोड़ा सा घी लगा लेंगे, थोड़ा सा उठा लेंगे इस तरह, और पहले हल्के हाथ से बिल्कुल सारी Laiya को समेटना है। जब अच्छे से समेट जाए उसके बाद हल्का हल्का दबा दीजिए। ये देखिए, कम तो थोड़ा छोटे बनाइए, नहीं तो बड़े बड़े बना सकते हैं। ये देखिए ये कितने अच्छे लग रहे हैं देखने में। इसी तरह सारे लड्डू हम तैयार कर लेंगे। उसके बाद इसकी प्लेटिंग करेंगे। ये लीजिए स्वादिष्ट Laiya Ke Laddu तैयार हैं। आप भी अपने किचन में ज़रूर बनाइएगा और टेस्ट करिएगा। खासतौर बच्चों को ज़रूर पसंद आते हैं ये लड्डू। और हमें ज़रूर बताइएगा ये लड्डू आपको कैसे लगे, ताकि हम आपसे मिले एक नई डिश के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।